वैसे तो चावियों को लोग आम चीज समझते हैं लेकिन आपको बता दे कि एक ग्रहणी की संपूर्टा का परतीक होता है चावियों का गुच्छा वैसे तो एक ग्रहणी को लक्ष्मी माना जाता है और जहां लक्ष्मी होती है वहां दन की कभी भी कमी नहीं होती लेकिन आज हम आपको इन चावियों के बारे में बताएंगे कुछ खास बाते जीहां अगर ग्रहणी के पास चावियों का कोई ऐसा गुच्छा है जिसे बार बार साफ करने के बाद भी जंग लग जाता है तो ये एक अच्छा सगुन माना जाता है इसका मतलब है कि घर का कोई रिस्तेदार आपको कुछ धन देना चाता है जीहां यानि आपको धन की प चाहता है इसके अलावा रूई का तुकड़ा अगर किसी व्यक्ति के कपड़ों पर चिपक जाए तो हमें समझ लेना चाहिए कि यह एक सुब सगुन होता है यह आपको संकेत देता है कि आपको कोई सुब समाचार जल्द ही मिलने वाला है कोई या फिर कोई पिर्णे व्यक्त हम अक्षर भी हो सकता है जहां सुब संकेत या पत्र या फिर टालीफोन वगेरा आ सकता है अक्षर कपड़े का अगर गलत बटन लग जाए तो हम उसे अपनी भूल समझ लेते हैं लेकिन यह भूल नहीं होती आपको बता दे कि अगर बटन गलत लग जाए तो यह है इसके अनुसार सीधे कांबे उल्टे पढ़ जाते हैं इसके प्रभाव से बचने के लिए कपड़े को उतार कर सही बटन लगाने के बाद ही पहने यदि रास्ते में चलते वक्त आपको कोई बटन मिल जाए तो समझ जाए कि आपकी मुलाकात किसी नए दर्व दोस्त से ह हो सकती है नेशनले स्पीच्वल से राने की रिपूर्ट